तो झेलोग दोस्तो। कैसे हो आप लोग जो अभी मेरीकॉर्ट ज़ता आवाज का डिफरेंस पहले वाला सुनना और अभी वाला सुनना और बताना के कैसे होंगे स्वागत करता हूँ आपका एक और वीडियो में और वीडियो आसे काफी खास होने वाली क्योंकि जो मेरा पिछला माइक था बोया का भी वाइक थोड़ा खराब हो गया था और इसी रिजन से लास्ट मैंने पोड़कास सूट किया था हमारे एक काफी अमेरिक मतलब काम की हो गए बट मैंने तुरंट उससे गल्दी से सीख लिया और एक माइक और कर दिया मैंने फिर से बोया बी वाई एम वन ही ऑडर किया क्योंकि साथ साले साथ सों में काफी बजट की माइक है और इसके अलावा आज कर लिए जे बिल भी इसका जो कॉम्प जब मैं पहली माइक लिया था तो मैंने तीन बार ऐसे रिटन किया था चवधी माइक मुझे ओर मिली थी तो अब देखने वाली बात होगी कि एक ऐसा क्या है मैं आपको डेटेल में बताऊंगो कि असली बोया को कैसे पैचान है तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं कर लेता हुँ और बोचिंग करने क्यों एक अनबॉक्सिंग में शुरू करते हैं इसके अफैटेल करने में थोड़ा सा स्थेट फॉरण नहीं हो तो मैं कैसे ही मतलब इसे ओपन करने के बाद मुझे क्या मिला इस तरीके से आप देख सकते हो ँपूऑक्स करने के बाद में बोया, लेवेलियर, माइक्रोफोन इनका एक जो मैं आपको बता रहा था कि यह मतलब आपको जो एक दिया हुआ है बार कोड, इस बार कोड को आपको स्काइन करना है इनकी ओफिसियल वेबसाइट पे, मैं आपको डीटेल में बता दूँगा, दिखा दूँगा कि कैसे करते हैं, तो जो original होया रहेगा, वहाँ से आपको verify हो जाएगा, पहले मैं से open कर लेता हूँ, माइक के बारे में थोड़ी से information क्या से जो दिया हुआ है, मैं आपको पढ़ के बता दू, तो transducer जो है, इसका इलेक्ट्रेट कंडेंसर है, पोलार पेटर्न ओमनी डिरेक्शनल है, फ्रिक्वेंसी रेंज की बात करें तो 65 हर्ट्स तो 18 किलो हर्ट्स इसकी रेंज है, सिगनल नॉइस 70 डेसिबल एस्पील है, एक काफिर टेक्निकल टम्स है, सेंसिटिविटी माइनस 30 डीबी, प्लस माइन इस तरीके से है, आउटपुट, इंपिडेंस, हाउजन, ओहम और लेस, कनेक्टर 3.5 mm का जो जैक है, 4 पोल, गोल्ड प्लग, मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगा, जो मेरे पास ओपन करूँगा इसको तो, एक्सेसिरी इसमें क्या का इंक्लूडिड है, तो लेपल क्लिप रहेगी, उसके बाद में LR44 बैटरी रहेगा, फोम रहेगा, वाइंड स्क्रीन रहेगा, फोम वाइंड स्क्रीन, वन फोर्थ इसका अडप्टर रहेगा, बैटरी टाइप LR44 है, आपको सौप पे इसली मिल जाएगी, मैं लेके आया था भी 10 रुपय में, उसके बाद में इसका का है, तो माइक्रोफोन 18 mmH, तिको इसको आपको धान में नहीं दे रहे रहा है, केबल की जो लेंध है 6 meter के, 6 meter की है, वेट इसका माइक्रोफोन का 2.5 gram है, और पावर मोडिल जो है, जो आपका पावर मोडिल होता है, उसका 18 gram है, तो लगमक 20 gram की आपके माइक है, इस नो के जल्दी से आपको पता होगा उसके साथ में जो इसका रॉसर बोल सकते ह। मैं पुराना यूजर हुं कि उस पढ़ने के जूरत नहीं है मुझे पढ़ना अच्छा लगता है। उसके बाद में यह आपका warranty card है जिसमें इनका जो made in China है तुब फ्रेंक यह warranty card है आपके इसका कुछ यूज आएगा की नहीं आएगा वो तो बात की बात है देखने वाली बात होगी यहां पर दिया हुआ है उसके बाद में आपके पास इस पाउच रहेगा जिसमें बोया लि इस तरीके से है यह आपकी पूरी mic है एक camera अगर आप ऊपर करोगे तो camera में work करेगा और निछे करोगे तो smartphone में work करेगा ठीक इस तरीके का है उसके साथ में इसमें क्या क्या दिया हुआ है मैं आपको बता रहा था कि इसका कुछ तो technical नाम है foam wind screen तो एक आपको foam मिल जाएग इसके लिए है अब यह थोड़ा सा time लेगा यहां पर set होने में हां तो इस तरीकेस हो गया है अगर आप किसी amplifier वगरे में या किसी दूसरे में लगाते हो यह mic यूज करते हो तो आप इस jack को यूज कर पाओगे यहां पर connect करके ठीक है जैसे आप यहां पर connect करते हो नॉर्मल यह clip है जो हम collar पर लगाते है collar mic है तो collar के लिए clip तो चाहिए तो यहां से एक आपको clip मिलेगी उसके बाद में और सबसे successful mic है इस category में सबसे successful mic है क्योंकि mostly creators MWZ पर जाओगे तो आपको सबसे ज़्यादा reviews इसी का मिलेगा यह आपकी clip हो गए काफी weak होती है मेरी तूट गई पीछले बार मेरी गलती से और उसके साथ में एक बैटरी है उसमें बैटरी सायद नहीं है खोल के इसे open करके मैं दिखा दो आपको जैसा आप open मेरेंगे मेरी पहली unboxing सायद प्रॉपर ना हो पर ठीक आप समझना इसमें बैटरी नहीं है तो जो बैटरी साथ में आपर दिया हुआ पाउच में मैं इसे open करूँगा और यहां पर बैटरी लगा भी दूँगा यह मैं बीना माइक का रिकॉर्ड कर रहा हूं माइक से मैं रिकॉर्ड करूँगो तो आप आवाज का difference समझ सकते हो अब इसी जड़ा निकाल दिया जाए तो यह पूरी unboxing हो गई बोया MY1 की आज भी जब first launch हुई थे 2016 में तब से लेके आज 6 सार हो गए और आज भी माइक का जो बोल सकते हैं मतलब जो नाम इन्होंने कमाया है जो काम इन्होंने किया है आज भी है मतलब सोचों के मतलब 6 सार होने के बाद में जेबेल इतना famous नाम है बट मैंने जेबेल नहीं prefer क करेंगे बोया के सामने तो इस तरीके से माइक लग गई आपको अगर निकालना होगा तो यह जो ब्लेक है इस ले दिया जाता है इसको खीचों के निकल जाएगा मैं इससे बंद कर देता हूँ अब जो मैं sound record करूंगा तो मैं माइक से record करूंगा इस माइक से तो आप difference देखके बताना कि कैसा लगा तो हेलो दोस्तों कैसे हो आप लोग जो अभी मैं record कर रहा हूं वह या BY M1 से record कर रहा हूं आप जड़ा आवाज का difference पहले वाला सुनना और अभी वाला सुनना और बता को subscribe कर लेना वीडियो को like करना ज्यादा से ज्यादा से share करना मुझे भी देख लेक बार ठीक है तो ज्यादा से ज्यादा इसे like करना share करना और subscribe थेंक्यू सुमाण जय है